What is up what is up guys welcome to the channel मेरा नाम है शिवम और मार्केट की हालत देख लेते हैं एंड बात करते हैं कि मार्केट में आ, ऐसा क्या हुआ है कि ओवरऑल जो है चाहे आपको यहाँ बिटकॉइन ठंडा देखने को मिले बट अगर हम वैसे देखें तो हम सेम ही जगह पे जो है यहाँ ट्रेड कर रहे हैं। Now first of all guys कल वोट हुआ है जिसके लेके काफ़ी सारे लोगों ने ऑलरेडी ट्वीट वीट भी किए हैं, मैंने भी शेयर किया था। पार्टी की बात कर रहा था कल मैं। तो वो ऐसा है कि यार दो ड्राफ्ट थे यहाँ पे जिसमें से एक जो ड्राफ्ट था पहले बना था उससे प्रूफ ऑफ वर्क मतलब बिटकॉइन ही बैन हो जाता है एक तरह से कम्प्लीटली। तो वो यहाँ पे ये यूरोपियन पार्लियामेंट की वोटिंग थी, तो यूरोपियन पार्लियामेंट की वोटिंग में अगर ऐसा हो जाता तो बच मतलब वाट लग जाती, बचता कोई नहीं, तो पीओडब्ल्यू का बैन लग जाता। पर वो ड्राफ्ट को चेंज किया गया और एक उसका मॉडरेट वर्जन लाया गया। अब माइका जो इनकी मार्केट इन क्रिप्टो एसेट्स की जो कमेटी है वो यहाँ पे उन्होंने जो इवन ये जो मॉडरेट वाला आ, जो प्लान लाया था उसको भी यहाँ पे वोट जो है पास नहीं हुई है, वो भी यहाँ पे पुश कर दिया गया है। तो मतलब यहाँ पे bitcoin proof of work mining यहाँ पे कोई बैन लगेगा नहीं। तो पहले उसमें ऐसा था कि यार अगर आप माइनिंग कर रहे हो तो आपको आपका सारा का सारा जो एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी को लेके चीज़ें हैं वो सब प्लान वगैरह सब शेयर करना पड़ता है, तो ऐसा काफ़ी कुछ होता है। नाउ वो सब हट गया है। अभी ऐसा है थर्टी टू मेंबर्स जो हैं उन्होंने बोला है कि ये नहीं होना चाहिए और ट्वेंटी फोर लोगों ने बोला था कि ये कर दो। तो thirty two versus twenty four of course यहाँ पे नहीं किया जा रहा उस चीज़ को पास, तो पी डब्ल्यू माइनिंग यहाँ पे नहीं की जा रही। नाउ ये आउटराइट बैन तो है नहीं, पर अब इसके बाद और भी आगे डिस्कशंस जो हैं वैसे बाकी हैं, जिसमें इन्होंने बोला है कि क्रिप्टो माइनिंग को अभी भी अनसस्टेनेबल ज़रूर बोल सकते हैं, बट आगे का अभी यहाँ पे प्लान थोड़ा सा देख देखने में न, एक चीज़ नज़र आई है कि यहाँ पे जो जो पॉलिसी मेकर्स हैं एंड जो लोग हैं जो पॉलिसी मेकर्स को अफेक्ट कर सकते हैं वो यहाँ पे मेजॉरिटी यहाँ पे फेवर में है cryptocurrency के और बिटकॉइन के, जो कि लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही अच्छा है। तो अब आप बोलोगे यार ये सब तो सही है, प्रूफ ऑफ वर्क ना तो मैं माइनिंग करता हूँ ना मेरे पास बिटकॉइन है, इसका मेरे लिए क्या है? तो पहली बात गाइज ये क्रिप्टो मार्केट को पुश करता है। पहली बात प्राइस की बात नहीं कर रहा हूँ, लास्ट टाइम भी मैंने एक वीडियो बनाया था कुछ तो, तो उसमें मैंने ये चीज़ मेंशन की थी, फिर भी मुझे बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि ये कॉइन अच्छा है मेरा तो इतना प्रॉफिट हो गया। नहीं, पॉइंट इज़ हम बात कर रहे हैं इंडस्ट्री की, हम बात कर रहे हैं वो जो भी टेक्नोलॉजी है वो क्या चीज़ें चेंज करती है दुनिया में, उसकी बात कर रहे हैं हम। तो फॉर एग्जांपल बिटकॉइन जो है, बिटकॉइन यहाँ पे बहुत ही एक रेवोल्यूशनरी टेक्नोलॉजी है।
यहाँ पे बिटकॉइन का जो कॉन्सेप्ट है अभी प्रूफ ऑफ वर्क और एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी वो सब तो चाहिए चाहिए, ठीक है, उसमें कोई डाउट नहीं है, वो हम बोल ही नहीं रहा हूँ मैं वैसा, पर मेरा कहने का मतलब बहुत सीधा सा है गाइस कि यहाँ पे अगर बिटकॉइन जो है फ्लरिश करेगा आगे तो पूरी की पूरी जो मार्केट है वो भी धीरे धीरे आगे बढ़ेगी साथ में। तो ये ओवरऑल बहुत ही अच्छी चीज़ है, ना ही सिर्फ प्राइस इंक्रीज़ के एंगल से बट करियर अपॉर्चुनिटीज़, वर्ल्ड में चेंज, एक्चुअल वर्ल्ड की प्रॉब्लम्स को Blockchain या cryptocurrency वाली कंपनीज कैसे सॉल्व करें। क्योंकि अभी आप नोटिस करोगे Blockchain बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व करती है, पर जो public crypto करेंसीज हैं जो हम खरीद बेच सकते हैं उसमें से मैक्सिमम सिर्फ डीफाई, थोड़ा गेमिंग, यही सब है। रियल वर्ल्ड वाले कम है, लाइक वीचेन है जो सप्लाई चेन में हेल्प करता है, चेन लिंक है जो डेटा में हेल्प करता है, उसके अलावा बहुत ज़्यादा है नहीं। तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है यहाँ पे कि cryptocurrency के लिए बहुत अच्छी बात हो जाती है। दूसरी बात इस सब में अब बात आता है यहाँ पे कि मार्केट क्यों नहीं बढ़ रही है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है यार, मार्केट में अभी भी आपको पता है वॉर का सिचुएशन जो है पूरा का पूरा बन रखा है। ऑयल की अगर बात करें तो यहाँ पे ऑयल रिजर्व्स का ऑलरेडी प्रॉब्लम हो गया है, प्राइसेस जो हैं तेल के वो बहुत बढ़ गए पूरी दुनिया में। इन एसेंस ऑल्सो आपने न्यूज़ देखी होगी कि इंडिया शायद कंसिडर कर रहा है यहाँ पे रशिया से चीप में लेने का। अब वो सब में ऐसा ज़रूर होगा कि पूरी दुनिया जो है इस टाइम पे रशिया के अगेंस्ट है और चार पांच ही कंट्रीज़ हैं अगर आप देखो तो जो रशिया के साथ अभी भी ओके हैं। तो यहाँ पे इंडिया खुद को थोड़ा सा वहाँ लिमिट भी कर सकता है, तो वहाँ पे भी कहीं ना कहीं मार्केट अफेक्ट हो सकती है। कहीं ना कहीं अगर वैसा कुछ होता है, अगर पब्लिकली कुछ नहीं बोला जाता अगेंस्ट, तो हो सकता है इंडिया के अगेंस्ट भी सैंक्शंस आए। ये हुआ है पहले भी, आप आई थिंक 2017 के आसपास अगर आप देखो तो। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे हमें जो देखना है, जिसकी वजह से जो है फाइनेंशियल मार्केट्स अफेक्ट हो रही हैं, प्रेशर बना हुआ है, इंटरेस्ट रेट्स का प्रेशर बना हुआ है, मार्केट का प्रेशर बना है, वॉर का प्रेशर बना है, जिसकी वजह से यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो हमें हैं यहाँ पे ग्रोथ में देखने को मिल नहीं रही हैं, क्योंकि लोग जो हैं वो रिस्क ऑफ हैं अभी। रिस्क ऑफ में ऑफ कोर्स इसका मतलब है क्रिप्टो सबसे पहले लोग रिस्क ऑफ करते हैं। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे यार ऐसा नहीं है, हर साल मार्च ऐसा ही होता है, या जब भी हाविंग के बाद वाला मार्च है वो ऐसा ही होता है, वो सब ठीक है यार, मतलब पर हर साल मार्च में वॉर तो होती नहीं है, है ना। हर साल मार्च में ऑयल का प्राइस इतना बढ़ता नहीं है, रिसेशन आता नहीं है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, कुछ नई होती हैं, कुछ पुरानी होती हैं, हिस्ट्री राइम करती है पर पूरी पूरी रिपीट नहीं करती। तो ये कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कि अभी भी मार्केट इतनी क्लियर नहीं है कि आप आंख बंद करके टप यहाँ पे डुबकी लगा लो। यहाँ पे बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन जो है बन सकती है। तो ये एंगल आप थोड़ा सा एक्सप्लोर ज़रूर करें कि क्या करना है, थोड़ा होल्ड करना है, कैसे करना है, एसआईपी करनी है, डिप्स का बाय करना है, दैट इज़ समथिंग जो आपको यहाँ पे थोड़ा सा सोचना पड़ेगा गाइस। ये था आज का वीडियो। अब आपको अगर दिन भर में थोड़े अपडेट्स चाहिए गाइस तो ज़रूर टेलीग्राम जो है अपना आप ज्वाइन करें एंड टेलीग्राम का लिंक आपको पिंड कमेंट और नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। ये जो मैंने बोला था ई कॉन कमेटी कल रात को ही मैंने शेयर कर दिया था। इसके अलावा गाइज अपना जो है एक फ्री न्यूज़लेटर है जो रोज़ सुबह सात बजे आपको मिलता है, जिसमें अपन करियर की बात करते हैं, थोड़ा बहुत पैसे की बात करते हैं, फाइनेंसेस की बात करते हैं, बात करते हैं थोड़ा मोटिवेशन के बारे में। तो डेली सुबह सात बजे फ्री में आपको मिलता है। इसका भी लिंक जो है आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में, तो ये भी आप ज्वाइन कर सकते हैं गाइस। दैट्स इट. होप आपको आज के वीडियो में कुछ सीखने को मिला हो। एज ऑलवेज अगर आप कुछ सीख रहे हैं इन वीडियो से तो लाइक बटन में मुक्का मारना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चैनल को। This is Shivam signing off. मैं आप लोगों को मिलता हूँ अगले वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय।